जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ। दोस्तों, तीन बज के छप्पन मिनट हुई है और मार्केट अभी बंद हुए छब्बीस मिनट हुई है। और आपने देखा जैसा मैंने फ्राइडे को बोला वैसा ही मार्केट हुआ, बल्कि उससे भी बहुत अच्छा हुआ। अब आ जाइए, आज मैंने आप पहले स्क्रीन रीडिंग कर देता हूँ। स्क्रीन रीडिंग में क्लियर कट है कि कल बियरिश खुलेगा मार्केट। क्यों क्लियर है? 522 पे लास्ट ट्रेड हो रहा है और आज का लो 505 है, बिल्कुल लो के नज़दीक। 43,972 पे लास्ट ट्रेड हो रहा है, आज का लो 935। तो कल दोनों बियरिश खुलेंगे, लेकिन कल मुझे लगता है मंदी ख़त्म हो जाएगी। ठीक है, मैं समझाऊंगा अभी, आ जाइए। अब कुछ लोगों का सवाल होगा कि सर आपने उन्नीस छः सौ का कॉल बाई करवाया और 500 का पुट भी बाई करवाया, इससे कैसे फ़ायदा होगा? तो 600 वाला कॉल मैंने 106 में बाई करवाया जो 18 तारीख का है एक्सपायरी, और 500 वाला पुट मैंने 12 तारीख का बाई कराया जिसकी 70 रुपया कॉस्ट थी। ठीक है, अब मैंने दिमाग क्या लगा, अगर ग्लोबल इवेंट के कारण एक बार मार्केट कल गिरता है और उन्नीस चार सौ की तरफ जाता है तो मेरा जो पुट है वो एक सौ छिहत्तर, एक सौ साठ भी आ गया तो मैं उसको काट दूंगा, ताकि वो मेरा कॉल का पैसा भी निकाल दिया और मेरा कॉल 18 तारीख का है, तो प्रोटेक्शन के लिए मैंने उसको लिया, अदरवाइज मैं नेकेड कॉल लेता था। ठीक है, और अगर कॉल साइड चलने लग जाए तो मुझे कुछ देखना ही नहीं है, ये 70 रुपये तो वो ऐसे ही निकाल देगा, वो जाएगा 300 फिर। ठीक है, 600 वाला कॉल आपको बताऊंगा बाद में। तो ये आपको समझ में आ गया। अब मैं आ जाता हूँ सीधा आपको चार्ट पे। चार्ट पे अगर आप देखोगे तो आज निफ्टी ने उन्नीस पाँच सौ बारह पे क्लोज़ किया और इसने आज कल बड़े शान से टेन ई एम ए के ऊपर और फिफ्टी ई एम ए के ऊपर दोनों के ऊपर क्लोज़ किया था और ट्वेंटी ई एम ए को खाली छुआ था फ्राइडे को। फ्राइडे को ट्वेंटी ई एम ए निफ्टी की फाइव सिक्सटी टू के करीब थी और ये 553 पे क्लोज़ किया था। तभी मुझे डाउट आ गया कि ट्वेंटी ई एम ए के ऊपर क्लोज कर सकता था क्योंकि 575 का हाई था, सॉरी 675, सिक्स सेवेंटी, मैं सिक्स सिक्स बोल रहा हूँ, सिक्स सेवेंटी फाइव का हाई, हाई था, 653 पे क्लोज किया, 662 का ट्वेंटी ई एम ए था। आज वो ट्वेंटी ई एम ए घट के सिक्स फिफ्टी सेवन आ, फाइव फिफ्टी सेवन आ गया, सॉरी सिक्स फोर्टी सेवन आ गया। तो आज इसने क्या किया, उन्नीस पाँच सौ बारह पे क्लोज किया, तो इसने टेन ई एम ए के भी नीचे क्लोज किया और 50, यानी कि आज ये शॉर्ट टर्म की तीनों एवरेज, शॉर्ट और मीडियम टर्म की तीनों एवरेज जो है 10 20 50, उन तीनों के नीचे क्लोज किया। ये बहुत बुरा साइन है। दूसरा, उस दिन मैंने आपको बोला था कि R S I forty nine point something है, 50 क्यों नहीं क्रॉस किया, उसके कारण से भी आर एस आई गिरी और आज 44.65 ख़राब हो गया है। ठीक है, तो कल एक सौ पॉइंट की गिरावट तो दिख रही है, लेकिन वो बाइंग का बेस्ट मौका होगा अगर वार और नहीं गिरा था कुछ। दूसरा, ये बॉक्स तो आपको याद हो गई। तो क्या फ्राइडे को बड़े शान से साहब ने यहाँ क्लोज किया था, लेकिन इस रेड लाइन के ऊपर क्लोज नहीं कर पाया। ये ट्वेंटी ई एम ए थी, ये टेन ई एम ऊपर क्लोज किया और ये फिफ्टी ई एम ए के ऊपर क्लोज किया। ये फिफ्टी ई एम ए की लाइन है, this line, ठीक है। लेकिन आज इसने टेन के भी नीचे क्लोज किया, ट्वेंटी के भी नीचे क्लोज किया और फिफ्टी के भी नीचे क्लोज किया। और देखिए एक झंडू जैसा फॉलिंग, लेकिन मुझे लगता है कल क्या होगा, यहाँ कहीं जाके पूरी तरह से तेजी आएगी। उसका कारण बताता हूँ। यहाँ पे एक गैप छूटा हुआ है दोस्तों, यहाँ पे एक गैप छूटा हुआ है। ये गैप जो है चार अक्टूबर को मार्केट ने हाई बनाया था 457 का, 19 4 अक्टूबर को, और 5 अक्टूबर को लो बनाया 487। यानी कि मार्केट एक बार जरूर से 457 के नीचे जरूर जाएगा, वहीं 400, 400 टू 450 के बीच में हमको कल बाई कर लेना है, 400 के आसपास। और स्टॉप लॉस क्या डालना है, एनी क्लोज बिलो 430, बाई भी वही करना है, स्टॉप लॉस बल्कि उससे ऊपर डालना है, और टारगेट लेके चलना है उन्नीस नौ सौ अठारह तारीख तक, ठीक है। तो ये हो गया निफ्टी का। BANKNIFTY भी देख लेते हैं। तो निफ्टी में मैं कल से तेजी में हूँ, लेकिन फर्स्ट हाफ कल गिरेगा और वहाँ मैं बायर बनूंगा। लेकिन अगर वार कुछ और ही सूरत में चला गया तो अलग बात है, इसीलिए मैंने प्रोटेक्शन के लिए वो पुट लिया। बट मेरा मोमेंटम अब ऑल टाइम हाई खेलने के लिए ओनली केस क्या रहेगा, उन्नीस चार सौ तीस के नीचे अगर क्लोज आ गई तो फिर मेरा टारगेट सीधा अठारह नौ सौ है, इसको ध्यान रखिएगा। कल इसके नीचे मार्केट जाएगा जरूर, लेकिन क्लोजिंग इसके नीचे नहीं आएगी। उन्नीस चार सौ तीस इसको लिख लीजिए, ठीक है। उन्नीस चार सौ तीस के नीचे क्लोज नहीं आनी चाहिए। मैं बाई करूंगा चार सौ के आसपास, लेकिन फिर भी स्टॉप लॉस ऊपर डालूंगा क्लोजिंग बेसिस।
तो कल फर्स्ट हाफ में जो भी गिरावट मिलेगी एक बजे के पहले, वो सब बाइंग का मौका। अब मुझे नहीं पता ग्लोबली और क्या ख़राब होने वाला है। BANKNIFTY का तो कल भी समझाया था आपको, आज भी फिर से समझा देता हूँ। ये डिमांड जोन पे है, यहाँ से कभी भी धोखा देके तेज़ी करेगा ये, ठीक है। कल ये भी एक बार 43, ये कितना है, 43,600 के आसपास तो ज़रूर आएगा कल, वहीं पे सपोर्ट लेगा। हो सकता है उसके लो को ब्रीच भी करे, 43,500 के आसपास लो बनाए, वहाँ बाइंग करिए। BANKNIFTY बड़े टारगेट देगा, 47,000 का टारगेट दे रहा हूँ टिल दिवाली, टिल दिवाली 47,000 का टारगेट, ठीक है। दिवाली ज़्यादा दूर नहीं है, 11 नवंबर या 12 नवंबर की, मगर एक बार यहाँ आने दीजिए, यहाँ से घूमेगा। 43,600 टू 500 के आसपास आएगा, उधर से बाइंग बनेगी बनेगी। अब एक बार हम लोग पीसीआर भी देख लेते हैं, क्योंकि आज मार्केट गिरा भी है, तो NIFTY के पीसीआर की क्या हाल चाल है। पीसीआर 1.06 है NIFTY का, ठीक ठाक है, न्यूट्रल है, थोड़ा सा बुलिश ही है न्यूट्रल के साथ। BANKNIFTY का पीसीआर 0.74 पे आ गया। कल एक गिरावट जो होगी बाइंग कर लीजिएगा बिना सोचे, हो भी नहीं भी हो सकती है, ठीक है। BANKNIFTY बेस्ट बाई रहेगा कल के दिन, आने वाले दिनों के लिए। BANKNIFTY 47,000 का टारगेट दे रहा हूँ, 46 का भी नहीं दे रहा हूँ, 45 का भी नहीं दे रहा हूँ। दिवाली तक का टारगेट 47,000, लेकिन कल खरीदना कहाँ है, 43,500 टू 600 के बीच या 700 के नीचे जरूर लेना है, ठीक है। आज का BANKNIFTY का लो कितना है, 43,800। तो कल 700-600 के आसपास आए, उधर खरीद लेना। तो बस मैं तेज़ी में आ गया हूँ, खाली बस ये वार का झटका है, इसीलिए हमने आज पुट साथ में दिलाया, वरना मैं खाली कॉल दिलवाता, ठीक है। तो कल का दिन एक बार तो गिरावट देखेंगे हम 1 बजे तक, इसका कोई डाउट नहीं है। उसके बाद बहुत ज़बरदस्त शार्प रिकवरी आनी चाहिए। अगर वार और गहरा है नहीं तो मुझे मैं तेज़ी में हूँ। दूसरा, आज लास्ट डेट है आप लोग को दस हज़ार और चौदह हज़ार में ज्वाइन करने के लिए। उसके बाद कल से दस हज़ार और अठारह हज़ार में, दस हज़ार में छः महीना, अठारह हज़ार में एक साल, सत्रह अक्टूबर से आपकी काउंटिंग होगी। छः महीने वाले की सत्रह अक्टूबर टू सोलह अप्रैल दो हज़ार चौबीस और एक साल वाले की सत्रह अक्टूबर दो हज़ार तेईस से लेकर सोलह अक्टूबर दो हज़ार चौबीस तक। फीस दस हज़ार और अठारह हज़ार, लेकिन आज के लिए कल से चौदह हज़ार और चौबीस हज़ार, चौदह हज़ार छः महीने की, चौबीस हज़ार एक साल कल से। Nine six three five four seven six seven double eight पे व्हाट्सअप करना, अपना नाम, अपनी सिटी का नाम, अपनी एक सेल्फी फ़ोटो, ये तीनों चीज़ व्हाट्सअप करोगे तभी जवाब मिलेगा। और भूल से भी व्हाट्सअप कॉल या फ़ोन कॉल किया आप ब्लॉक हो जाओ। ठीक। अब मैं कुछ स्टॉक जैसा H D F C bank बोला वो भी काम कमाल किया। अब कल से रिलायंस में भी चाल आ जानी चाहिए। कल एक रिलायंस बाईस सौ अस्सी के आसपास का फ्यूचर में लो बना सकता है, टू टू एट जीरो के आसपास, वहाँ पे आप बाइंग कर लीजिएगा। टारगेट मेरा छब्बीस सौ प्लस है अगले महीने तक, छब्बीस सौ प्लस, ठीक है। तो ओवरऑल मैंने सब कुछ बता दिया, कुछ रह गया तो रात को कोई वीडियो बनाऊंगा, नहीं तो सुबह तो समझाऊंगा। तो नाउ आई एम बुलिश, लेकिन कल फर्स्ट हाफ के बाद, ठीक है, एक फॉल के बाद। जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ, जय हिंद। आपने देखा इतना जबरदस्त आपको गाइड किया जा रहा है, अरे कम से कम थैंक्स तो लिखा करो सालो, कुछ तो सोचो इंसानियत के नाते। लाइक के बटन अगर तुम लोग नहीं दबाओगे तो तुम लोग सोचो कि मैं फोकट में तुम्हारी नौकरी कर रहा हूँ यहाँ पे, हैं? घंटा वीडियो मिलेगा तुम लोग को। आज अगर तुम लोगों ने शर्म से दो हज़ार लाइक से कम दबाए तो घंटा कल से वीडियो देखना, और ये चैलेंज है मेरा, कल से वीडियो नहीं आएगा। जय जिनेंद्र, जय। इतने देर में बड़े प्यार से बात किया। जय जिनेंद्र, जय।